मेगाले हाई कोर्ट ने 10 दिसंबर को अपने फैसले में केंदर सरकार से अपील की है कि भारत को इसलामिक देश बनने से बचाया जाना चाहिए और साथ में ये भी कहा है कि आजादी के समय जिस तरह पाकिस्तान इसलामिक देश बना उसी तरह भारत को भी हिंदू राष्ट बनना चाहिए था जस्टिस सुदीप रंजन सेन ने अमन राणा नामक एक व्यक्ति की याजका पर सुनवाई करते हुए ये टिपणे की आईए जानते हैं जस्टिस सेन ने किनकिन मुद्धों पर चिंता व्यक्ति की ये एक निर्विवाद तत्य है कि विभाजन के समय लाखों सिखों और हिंदू की हत्य की गई उनके साथ अत्यचार और बलातकार किया गया उन्हें अपने पूरवजों की संपती छोड़ने के लिए मजबूर कर दे गया और उन्हें अपने जीवन और इज़त को बचाने के लिए भारत में प्रवेश करने के लिए मजबूर किया गया विभाजन के समय पाकिस्तान ने खुद को एक इस्लामिक देश घोशित कर दिया और भारत जो धर्म के आधार पर विभाजित हुआ था उसे हिंदू देश घोशित किया जाना चाहिए था लेकिन वो एक धर्म निरुपेक्ष देश बना भारत में खुन बाहा कर आजादी हासिल की और सबसे ज्यादा पीड़त हिंदू और सिख थे जिन्हें अपने पूरवजों की संपती जन्म इस्थान को आशूओं और डर से छोड़ना पड़ा और हम इसे कभी नहीं भूलेंगे हाला कि ये उलेख करना गलत नहीं होगा कि जब सिख आए तो उन्हें सरकार से पुनरवास मिला लेकिन हिंदूओं को समान विबाहर नहीं मिला ये कहना सही नहीं है कि भारत ने सोतन प्ता अहिंसा से हासिल की बल्कि ये हिंसा के माध्यम से हासिल हुई है जिसमें लाकों की तादाद में हिंदू और सिखों ने अपनी जिंदगी, संपती और भूमी और आजिविका का बलिदान किया आज भी पाकिस्तान, बंगलादेश और अफगानिस्तान में हिंदू, सिख, जैन, बौध, ईसाई, पारसी, खासी, जैन्ती और गारों पर अत्याचार किया जाता है उनके पास कहीं और जाने के लिए कोई जगह नहीं है और विभाजन के दौरान भारत में प्रवेश करने वाले हिंदूओं को अभी भी विदेशी माना जाता है जो मेरी समझ में बेहद अनुपचारिक है, अवैध और प्राकरतिक न्याय के सिध्धान्त के खिलाफ है कानून लोगों के लिए बनाय जाते है ना कि लोगों को कानूनों के लिए बनाय जाता है और ये भी एक तथ्य है कि कानून तभी प्रभावित हो सकते हैं जब वो इतिहास और जमीनी वास्तिविक्ता को ध्यान में रखें मैं ये स्पष्ट करना चाहता हूँ कि किसी को भारत को एक और इसलामिक देश बनाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए अन्यता ये भारत और दुनिया के लिए कयामत का दिन होगा मुझे पूरा भरोसा है कि शिरिमान नरेंदर मोदी जी के अधिन सरकार इस विशे की गंभीरता को समझेगी और उपरियुक्त अन्रोद पर कदम उठाएगी और मुख्य मंतरी मम्ता बेनर जी भी राश्टीय हेतों को ध्यान में रखकर इसका समर्थन करेंगी मैं प्रधान मंतरी, कानून मंतरी और सांसदों से अपील करता हूँ कि वो कानून पास करें जिसमें पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बंगला देश से आए हिंदू, सिख, जैन, बौध, इसाई, पार्सी, खासी, जैन्ती और गारों समुदाए के लोगों को बिना प्रमान पत्र के देश की नागरिकता दी जाए मैं उन मुसलिम भाई और बेहनों के खिलाफ नहीं हूँ जो कई पीडियों से भारत में रह रही हैं जो देश के खानून का पालन करते हैं वो शांती पूर्वक यहां रह सकते हैं कोर्ट सरकार से आशा करती है कि वो इस अदालत के फैसले पर गोर करेगी और देश और उसके नागरिकों की रक्षा करेगी पंजाब केसरी के लिए मनीश शर्मा की रिपोर्ट